कहानी की शुरुआत सेंटा के हिरन को दिखाने से होती है। ये 8 रेंडियर मिलकर सेंटा की बग्गी को हवा में उड़ाते हैं और इनकी मदद से सेंटा हर साल लोगों तक अपने उपहार पहुंचा सकते हैं। लेकिन पता नहीं क्यों रेंडियर्स अब उसके साथ काम नहीं करना चाहते। जब यह खबर कुछ समाचार वालों तक पहुंचती है तो वे अपने रिपोर्टर को सेंटा के पास भेजते हैं, जो उनसे पूछ रहा था कि क्या यह सच है कि रेंडियर्स अब आपके साथ काम नहीं करना चाहते। सेंट इस बात से इनकार कर रहा था, लेकिन मुलेट के सेंटा ने 8 रेंडियर के बजाय 7 रेंडियर देखे थे और समझ गए थे कि कुछ गड़बड़ है। इसके बाद कहानी जानवरों के एक खेत की ओर मुड़ जाती है। यहाँ कई तरह के घोड़े हैं, बारहसिंगा और छोटे घोड़े जिन्हें पोनी कहा जाता है। हर कोई जानता है कि सेंटा की बग्घी को रेंडियर उड़ाते हैं, लेकिन यहाँ पोनी नामक एक छोटा घोड़ा जिसका नाम इलियट है, वह भी सेंटा की बग्घी को सेंटा के रेंडियर्स के साथ उड़ाना चाहता है और इसीलिए वह दिन भर ट्रेनिंग करते थे। उसके मालिक भी उसके व्यवहार से बहुत परेशान थे, यहाँ तक कि उनके दोस्त भी उनसे कहते थे कि हम यहाँ लोगों को खुश करने के लिए हैं, तुम्हें नहीं पता कि तुम क्या कर रहे हो। अब इस फार्म में बहुत से लोग घोड़े देखने आए थे। इलियट और उसका दोस्त देखते हैं कि जो लोग यहाँ आए हैं वे छोटे टट्टुओं को देखना नहीं चाहते हैं। हर किसी का ध्यान टीजे नाम के एक रेंडियर पर है, जिसके पास वाकई बहुत सारे हुनर थे और उसे इस सब पर बहुत गर्व था। उन्हें लगा कि इस साल जब सेंटा की बग्घी के लिए रेंडियर्स को चुना जाएगा तो उनमें उनका नाम जरूर होगा। तभी उन्हें सेंटा के सहायक से खबर मिलती है कि सेंटा का एक हिरन उन्हें छोड़कर चला गया है। उसने एक जूस की दुकान खोली है और उसकी बेटी एक नया हिरन चाहती है। इस खबर से टीजे के मालिक भी बेहद खुश हुए। उसे लगा कि अगर उसका कोई रेंडियर सेंटा का रेंडियर बन गया तो उसके फार्म को बहुत नुकसान होगा। हालांकि इस खबर से इलियट काफी खुश हुए। वह सेंटा की बग्घी को सेंटा के रेंडियर्स के साथ उड़ाना भी चाहता था, लेकिन पोनी होने के कारण कोई भी उसकी बात सुनने को तैयार नहीं था। वह किसी भी तरह सेंटा तक पहुंचना चाहता था। तभी हम देखते हैं कि उसके खेत के मालिक के पास एक बहुत बुरी लड़की आई है, क्योंकि वह उसके फार्म के सभी जानवरों को खरीदना चाहती है। मुझे नहीं पता कि वह इतने सारे जानवरों के साथ क्या करेगी, लेकिन इलियट और उसके दोस्त ने उसकी बातें सुन ली थी। वे दोनों जानते थे कि यह लड़की बुरे काम करती है। वे दोनों यह बात जाकर अपने दूसरे दोस्त को बताते हैं, लेकिन जब वह भी उनकी बातों को गंभीरता से नहीं लेता है, इसलिए अब वे भी सोचने लगते हैं कि सेंटा तक कैसे पहुंचा जाए। वे अपने मालिक की उड़ने वाली कार तक पहुंच जाते हैं, लेकिन ये कार उड़ाना नहीं जानती। इलियट को विचार आता है कि क्यों न हम इस कार में छिप जाएं और सुबह वह डीजे और अपने खेत के मालिक के साथ उस जगह पर था जहां सेंटा के रेंडियर के लिए एक प्रतियोगिता आयोजित की गई थी। यहां सेंटा ने सभी घोड़ों से बात करने के लिए एक एल्फ रखा हुआ थी, यानी एक ऐसा जीव रखा गया जो है तो इंसानों जैसा, लेकिन उनके पास जादुई शक्तियां हैं और इस जादुई शक्ति का उपयोग करके वह सभी घोड़ों को समझने में सक्षम हो गया। जब इलियट पहली बार पोनी उसके पास जाता है तो एल्फ उसे प्रतियोगिता में रखने से इनकार कर देती है, लेकिन जब इलियट भेष बदलकर उसके पास आया तो एल्फ ने इलियट को प्रतियोगिता का हिस्सा मान लिया। यह सब होने के बाद हमें सेंटा के सहायक को दिखाया जा रहा था जो सभी रेनडियर्स को इस प्रतियोगिता के बारे में कुछ बातें बता रहा था। अब वह यह भी कह रहा है कि मुझे 12 सिंगों पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं है। उनकी कहानी के अनुसार कई साल पहले सभी रेनडियर्स ने अपने फायदे के लिए सेंटा की टीम को छोड़ दिया था। किसी को अपना काम शुरू करना था तो किसी को अपना परिवार बनाना था, तो कोई अपनी शांति पाने के लिए यहाँ से बहुत दूर चला गया था। खैर, इतना सब होने के बाद पहली रेस शुरू होने वाली थी। डीजे के पिता चाहते थे कि डीजे यह रेस जीते क्योंकि उनका परिवार हमेशा से यह रेस जीतता रहा है। वहीं इलियट भी इस रेस को जीतने के लिए पुरजोर कोशिश कर रहे थे, लेकिन उनकी एक कमजोरी थी, वह हर काम बहुत अच्छे से करता है। वह खुद को बर्फ में खड़ा नहीं रख सका, इसलिए अब वह बर्फ में फंस गया था, इसलिए उनका भाग्य उनका साथ देता है। जब दूसरा बारहसिंगा कूदता है तो वह उड़ जाता है और पटरी पर वापस आ जाता है और फिर आखिरकार 10वां नंबर लेकर वह अगली प्रतियोगिता के लिए भी तैयार हो गए। अगला काम एक बहुत बड़े टावर से टोपी उतारना था। हर कोई बार बार यही कोशिश करता है लेकिन कोई सफल नहीं हो पाता। तब इलियट उन्हें एक विचार देता है। उनका कहना है कि अगर हम सब मिलकर प्रयास करें तो यह काम कर सकते हैं। उनका आइडिया काम करता है। वे टोपी हटाने में सफल रहे और इस तरह इलियट सबके हीरो बन गए। इधर कहानी की शुरू आत में दिखाया गया समाचार रिपोर्टर यह पता लगाने की कोशिश कर रहा था कि सेंटा के रेनडियर उनकी टीम को क्यों छोड़ रहे हैं, और इन सब के चलते वह एक ऐसी जगह पहुंच जाता है जहां उसे बहुत सारी उड़ने वाली कारें दिखाई देती हैं। इसके साथ ही उसकी मुलाकात सेंटा के सहायक से होती है, जो उसे बताता है कि मैंने ये सभी कारें इसलिए बनाई हैं ताकि सेंटा के उपहार सभी तक समय पर पहुंच सके। वह कह रहा था कि अब मुझे 12 सिंगों पर भरोसा नहीं रहा, अगर कोई काम छोड़ देता है तो हम अपने उपहार नहीं हटा सकते, है ना? उस लड़की को ये बहुत अजीब लगा, लेकिन सेंटा का सहायक अब सभी को इसे छिपाने के लिए कह रहा था। यहाँ रहते हुए इलियट के दोस्त को बहुत सारी कुकीज दिखाई देती है। ये जादुई कुकीज थी जो रेनडियर्स को हवा में उड़ा सकती थी। सभी रेनडियर केवल एक कुकी ही खा सकते थे, लेकिन इलियट के दोस्त ने बहुत सारी कुकीज खा ली थी। वहीं डीजे नाम का रेनडियर जिसने पहली रेस जीती थी, अब हम देख रहे थे कि वह बीमार हो गया है। यह देखकर उसका मालिक भी बहुत परेशान हुआ कि अगर डीजे नहीं जीता तो उसका पूरा प्लान बर्बाद हो जाएगा। तभी डीजे के पिता उससे मिलने आते हैं और हमें पता चलता है कि डीजे बीमार नहीं है। दरअसल वह बीमार होने का नाटक कर रहा है क्योंकि उसे उड़ने से डर लगता है। और अब उसके पिता उससे कह रहे थे कि चिंता मत करो, मैं तुम्हारे लिए और भी जादुई कुकीज लाऊंगा जिसकी मदद से आप खुद उड़ सकेंगे। अब दूसरा दौर शुरू हो चुका था। सभी 12 सिंगों को हवा में बने घेरों से होकर गुजरना था। इस कार्य के लिए सभी को एक जादुई कुकी दी गई, जबकि इलियट का दोस्त, जिसने बहुत सारी कुकीज खाई थी, वह भी उन जादुई कुकीज के प्रभाव से चक्कर खा रहा था। इस सब में वह देखती है कि एक एल्फ डीजे को एक अतिरिक्त कुकी दे रही है, यानी यह उड़ने की ज्यादा ताकत दे रहा है। यह निश्चित तौर पर धोखा था और इसी धोखाधड़ी की वजह से डीजे ने ये रेस दोबारा जीत ली और उनके पिता इस बात से बहुत खुश थे। अब इलियट की बारी थी। इलियट पहले तो डर गया, लेकिन जब वह इन सभी छल्लों से होकर गुजरने लगा तो उसकी कुशलता और बहादुरी देखकर हर कोई हैरान रह गया, जिसके चलते डीजे का स्थान मिल गया। अब ये देखकर डीजे को बहुत गुस्सा आता है और तभी इलियट का दोस्त यहाँ आता है। अब उन दोनों को देखकर डीजे को पता चल गया कि ये दोनों सभी को धोखा दे रहे हैं और इलियट हिरन नहीं है। वह उनकी सच्चाई सबके सामने लाना चाहते थे। तभी जब वह डीजे के दोस्त को डीजे की तरफ फेंकता है तो एक नकली सीन गिर जाता है और इसलिए सभी को पता चल गया कि वह हिरन नहीं है। जब हर कोई इलियट को इस प्रतियोगिता से बाहर करने की बात कर रहा था, तभी इलियट के होस्ट ने सभी को डीजे की धोखाधड़ी के बारे में बताया कि उसने एक अतिरिक्त कुकी खा ली है। ऐसे में जब डीजे की सच्चाई सबके सामने आती है तो सेंटर के असिस्टेंट का कहना है कि यही वजह है कि मुझे रेंडियर्स पर भरोसा नहीं। हाँ, ये सब देखकर केंद्र भी काफी नाराज हुआ। वह अपनी टीम में कोई नया हिरन भी नहीं रखना चाहता था। वह अपने सहायक से कहता है कि अब से हम आपके उड़ने वाली कारों के माध्यम से अपने उपहार पहुंचाएंगे। अब हर कोई डीजे और इलियट के बारे में बुरी बातें कह रहा था। इलियट के दोस्त को ये सब बिल्कुल पसंद नहीं है और वह इलियट को ले जाता है और उसे वहां से बहुत दूर ले जाता है, जबकि डीजे और इलियट के फार्म मालिक बहुत दुखी थे उसकी सारी योजनाओं पर। डीजे और इलियट ने पानी फेर दिया था, इसलिए गुस्से में उसने अपने सभी जानवर उस बुरी लड़की को बेचने का फैसला किया, जबकि न्यूज रिपोर्टर सारी गड़बड़ी का पता लगाने की कोशिश कर रहा था। इस समय उनके साथ इलियट का मित्र भी था। तभी वहां एल्फ आती है, जिसे हमने पहले प्रतियोगिता के दौरान देखा था। यह एल्फ केंद्र के सहायक की अत्यंत विशिष्ट एल्फ थी और उसके हाथ पर वैसा ही टैटू था जैसा इलियट के दोस्त ने उस एल्फ के हाथ पर देखा था जिसने डीजे को एक अतिरिक्त कुकी दी थी। यह गड़बड़ी बद से बदतर होती जा रही थी। उन्हें पता लगाना था कि मामला क्या है, इसीलिए वे उस रेंडियर को बुलाते हैं जिसने केंद्र की टीम को छोड़कर स्टॉल खोला था। वह बताते हैं कि उनकी मदद केंद्र के सहायक ने की और वह सभी रेंडियर्स को केंद्र की टीम छोड़ने में भी मदद करता है। यह सुनकर उन्हें बड़ा आश्चर्य हुआ, जबकि केंद्र के सहायक अपनी सभी मशीनें केंद्र के लिए लेकर आए थे, जिसमें एक मौसम यंत्र और बहुत सारी उड़ने वाली कारें थी। रिपोर्टर तुरंत वहां आता है और बड़ी स्क्रीन पर सबको सेंटर की असिस्टेंट की सच्चाई दिखाता है। यह देखकर केंद्र अपने सहायक पर बहुत क्रोधित होता है कि तुमने मुझे धोखा दिया, आपने हमारी परंपरा तोड़ी। इस बिंदु पर मैं आपको और आपके स्टाफ एल्फ को अपनी टीम से बाहर निकालता हूं। अब जब उसकी सच्चाई सबके सामने आ गई कि वह अच्छा आदमी नहीं है, तो उसने अपना असली रूप सबको दिखाया। उनका गुस्सा बहुत बढ़ गया था और अब केंद्र से नौकरी से निकालने का बदला लेने के लिए वह अपनी वेदर मशीन से एक बहुत बड़ा तूफान लाता है। इलियट का दोस्त उस तूफान में फंस जाता है। इलियट अपने दोस्त को बचाना चाहता था, लेकिन वह बर्फ पर दौड़ नहीं सका। यहाँ डीजे और डीजे का दूसरा हाथी इलियट के दोस्त को बचाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन तूफान इतना तेज था कि वे भी तूफान में फंस गए। केंद्र के सहायक सहित वहां खड़ी मशीन भी अपने ही तूफान में फंस गई। सब कुछ नष्ट हो रहा था। यहाँ केंद्र को वह बटन दिखता है जिसकी मदद से सब कुछ रोका जा सकता है, लेकिन केंद्र का हाथ उस बटन तक नहीं पहुंच सका और फिर इलियट आता है। वह छोटा इलियट आसानी से उस बटन तक पहुंच जाता है और तूफान को रोक देता है। जैसे ही तूफान रुका, इलियट ने देखा कि उसका दोस्त आसमान से छलांग लगाने वाला है। वह उसे बचाने के लिए भागता है और उसे गड्ढे में जाने से बचाने के लिए बर्फ से बाहर कूद जाता है। उनकी बहादुरी की हर कोई तारीफ करता है। इलियट को तुरंत याद आया कि उसके मालिक ने सभी जानवरों को एक बुरी औरत को बेच दिया है जो उन सभी को मार डालेगी। वह बहुत परेशान था। वह सभी को बचाने की कोशिश कर रहा था। जब असिस्टेंट उस लड़की को फोन करके तूफान को रोकने की कोशिश कर रहा था तो लड़की ने उसका फोन नहीं उठाया। वे जल्द से जल्द अपने फॉर्म में पहुंचना चाहते थे। केंद्र अब इलियट को अपनी टीम में शामिल होने के लिए कह रहा था। हालांकि उनके जीवन का सबसे बड़ा सपना सच हो रहा था, लेकिन अब उनके लिए यह जरूरी नहीं था। उनके लिए सबसे महत्वपूर्ण काम अपने बाकी सभी साथियों को बच आना था। वह केंद्र से कहता है कि उसकी जगह किसी और को अपनी टीम में रखा जाए और उसे कुछ उड़ने वाली कुकीज दी जाए। कुकीज खाने के बाद इलियट और डीजे ने मिलकर इलियट की कार को फॉर्म तक उड़ाया, लेकिन बुरी बात यह थी कि सभी जानवर दिखाई नहीं दे रहे थे। लेकिन तभी उन्हें एक कमरे से आवाजें आती सुनाई दी। जब वे अंदर गए तो देखा कि सभी जानवरों ने उस दुष्ट लड़की को मार डाला है। सभी जानवर अभी भी जीवित थे। ये देखकर सभी लोग बेहद खुश हैं। यहाँ का मालिक लड़की को गिरफ्तार कर लेता है। पशुओं की हत्या का अपराध छूटते ही वह केंद्र में आ गया। वह इलियट से किसी महत्वपूर्ण विषय पर बात करना चाहता था। उनका कहना है कि डीजे के पिता उनकी टीम से रिटायरमेंट ले रहे हैं क्योंकि वह भी धोखा देकर यहां तक पहुंचे हैं। उन्होंने अतिरिक्त कुकीज की मदद से उड़ान भी भरी। सेंटर अब उनकी जगह इलियट को अपनी टीम का हिस्सा बनाना चाहता था। यह सुनकर इलियट बहुत खुश हुआ और अब वह केंद्र की टीम को उनकी बकी उड़ाने में मदद कर रहा था। उनका सबसे बड़ा सपना सच हो।